नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Rajasthan. मैं हूं अम्बेश श्रीवास्तव और यह है एट पी एम शो। आज एक बार फिर बात ashok gehlot की। Rajasthan के पूर्व मुख्यमंत्री, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता फिलहाल बीमार चल रहे हैं, बेड रेस्ट पर हैं, आ, लेकिन एक बार फिर वो सुर्खियों में आ गए हैं। और सुर्खियों में आने की वजह है कि माना जा रहा है कि एक बार फिर केंद्रीय नेतृत्व उनको बड़ी जिम्मेदारी सौंप सकता है। वो बड़ी जिम्मेदारी क्या होगी? राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाए जा सकते हैं, या फिर इंडिया के संयोजक हो सकते हैं, या फिर वो राज्यसभा जा सकते हैं। ये तीन पद हैं जो हैं। उसके अलावा अब बड़ा सवाल है कि गहलोत क्या करेंगे इसमें। तो ये अब ऐसी चर्चा क्यों है और क्या वो जाएंगे क्या उन, अब इसमें इस बीच चर्चा ये भी है कि उन्हें भाई Rajasthan से बाहर भेजा जाएगा तो पायलट को फ्री हैंड Rajasthan में मिल जाएगा। ये समझेंगे हमारे executive producer Pushkar Chauhan sir से, क्योंकि वो लगातार sachin pilot के लिए आ, हमें बहुत अच्छे से विस्तार से समझाते आ रहे हैं। तो उससे पहले लेकिन ज़रा एक बार ashok gehlot जो चर्चाएं हैं उनके दिल्ली आने की या बड़े जिम्मेदारी मिलने की, उससे पहले उनका सियासी सफ़र जो 40-45 सालों का रहा है, उनको कितने बड़े बड़े पद पे रहे हैं, क्या कुछ रहे, ज़रा 40 सालों को उनका बैकग्राउंड पर नज़र डाल लेते हैं। देखिए, वो जोधपुर से 5 बार सांसद रह चुके हैं। एट्टी अस्सी में वो पहली बार चुनाव जीते थे जोधपुर सांसद का। 3 बार वो इंदिरा गांधी सरकार में, राजीव गांधी सरकार में और नरसिम्हा राव की सरकार में 3 बार वो केंद्र में मंत्री रह चुके हैं। सरदारपुरा सीट से 5 बार, सॉरी इस बार वो छठी बार, 6 बार टोटल विधायक, इस बार को काउंट कर दे तो 6 बार वो विधायक बन चुके हैं। 3 बार Rajasthan के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और कांग्रेस के महासचिव, एन एस यू आई के पदों पर, Rajasthan के कई अध्यक्ष के पदों पर तीन, तीन बार वो रह चुके हैं। तो कई बड़े-बड़े पदों पर वो बड़ी अपनी जिम्मेदारियां जो हैं कांग्रेस पार्टी में प्रमुख पदों पर निभा चुके हैं। तो चलिए आप देखिए, अगर ashok gehlot, देखिए 2020 में भी इसी तरह का एक आपको देखने को मिला था जब उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की बात आई थी। तो अब जब उनको एक बार फिर दिल्ली लाने की बात कही जा रही है तो कुछ सवाल हैं TV9 Rajasthan के, एक बार उन सवालों पर नज़र और उसके बाद फिर सीधे अपने executive producer Pushkar Chauhan sir के पास चलेंगे। पहला सवाल, क्या कांग्रेस गहलोत को Rajasthan से बाहर भेजने की जो तैयारी कर रही है वो पूरी हो जाएगी, वो इस बार जाएंगे बाहर? क्या गहलोत को संगठन में बड़ी जगह दे सकती है कांग्रेस?
ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि देखिए इंडिया की बात चल रही है, कांग्रेस में भी बात चल रही है, और क्या गहलोत के अनुभव को देखते हुए इंडिया में जिम्मेदारी सौंप सकती है कांग्रेस उनको? क्योंकि इंडिया गठबंधन जिस तरीके से लोकसभा का चुनाव लड़ा था उसको मजबूती मिली थी, तो एक नेतृत्व उसको ऐसा चाहिए जिसका अनुभव अच्छा हो, और वो गहलोत इस मामले में काफ़ी परिपक्व हैं, काफ़ी अनुभव उनका मजबूत है। तो क्या गहलोत अब सक्रिय राजनीति से अपने को रख सकते हैं दूर, Rajasthan की राजनीति से भी और केंद्र की राजनीति से कितना दूर रख सकते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो सीधे अपने एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर पुष्कर चौहान सर के पास और उन्हीं से समझेंगे पूरे सियासी समीकरण को कि अशोक गहलोत का ये जो गिफ्ट है ये Rajasthan से गुड बाय वाला गिफ्ट है या फिर जी।
देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं, ये अशोक गहलोत तय करेंगे और कि वो अब क्या निर्णय लेंगे। देखिए, तिहत्तर के हैं, मई तीन उनके आसपास, तीन मई को है उनकी डेट ऑफ बर्थ, तो 28 में वो 78 के पूरे हो चुके होंगे मई में ही, और 79 में अगर अब 80 साल की उम्र में उनको पार्टी मुख्यमंत्री पद तो देगी नहीं।
जी,
इसीलिए मैं दोनों पार्टियों के बारे में जब आप मुझसे पूछते हैं, बीजेपी भी यही देख के सब चीज़ बना रही है, भजन लाल को लाई है कि वसुंधरा नेक्स्ट टाइम के लिए क्या। वैसे ही अब गहलोत को, क्योंकि गहलोत का अनुभव जो है वो बहुत है, और गहलोत के लिए आप ये नहीं कह सकते कि वो एक राज्य तक सीमित है, एक वो चुनावी हार जीत अलग है, लेकिन पैमाना आजकल यही हो जाता है कि सामने वाला जिता रहा है, आप हार रहे हैं, हार रहे हैं तो। लेकिन गहलोत की ताकत को कम आंकना गलती हो जाएगी। लेकिन जो कांग्रेस आला कमान है, अब वो ये Rajasthan में चाहता है कि शांति से नई पीढ़ी को हैंड ओवर, टेक ओवर दे दिया जाए या वो संघर्ष करे। अब आप ये समझ लीजिए, अभी तो भजनलाल सरकार के छः सात महीने हुए हैं, एक डेढ़ साल बीतेगा तो फिर प्रदर्शन बढ़ेंगे। क्या गहलोत इस पचहत्तर साल चौहत्तर साल की उम्र में क्या वो अपने आप को एक साल बाद पाते हैं कि वो धरने प्रदर्शन में शामिल होंगे, या उसके बाद आपको एनर्जी लेवल चाहिए। अभी बीमार चल रहे हैं, आप देख रहे हैं अमेठी में उन्होंने ऐसा नहीं है पाँव पाँव गांव गांव घूमे, किशोरीलाल शर्मा की मदद की, ये इसी दौर के हैं।
ashok gehlot उन चंद नेताओं में से हैं मौजूदा वक्त में जिन्होंने वर्धा में और कांग्रेस सेवा दल से काम करके यहां तक, और कांग्रेस उनका इस्तेमाल भी बड़े उसमें करेगी, क्योंकि जैसे पिछड़ों की राजनीति की बात चल रही है उसमें ये कांग्रेस के पास पिछड़ों में बड़े नेता के रूप में है। वो ये है कि कांग्रेस में वो ये चेहरे के तौर पर आप देखें कि जब वैभव गहलोत का था चुनाव, उनकी पत्नी कैसे बता रही थी कि हम माली समाज से आते हैं, हम पिछड़े हैं, हम आपका ज़्यादा ध्यान रखेंगे। सारी राजनीति घूम घाम के आ गई है पिछड़ों पर। तो कांग्रेस क्या कर रही है कि वो ये चाह रही है एक सम्मान, और पहले भी जब वो बनते थे एक टर्म, उसके बाद हार, पार्टी हारी, वो खट से महासचिव बन के चले जाते थे। अब इस इस बात को समझिए, इस बार हारने से पहले ही sachin pilot महासचिव बन के जा चुके थे। मैं आपको बोलता हूं कि वो अब महासचिव नहीं बन सकते,
जी सर।
क्योंकि 2022 अक्टूबर में वो जो कांड हो गया, उनको अध्यक्ष बनाया जा रहा था, तो अब महासचिव के पद पे लाना ठीक नहीं है।
जी।
राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अभी तक कांग्रेस पार्टी में ज, ज, जितेंद्र प्रसाद और उसके बाद ये आ, राहुल गांधी, दो लोग हुए। इधर हाल के फिलहाल में अगर मैं ढंग से याद कर पा रहा हूं तो ये दो ही लोग हैं राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बने।
जी।
नाइन्टी एट जितेंद्र प्रसाद को सोनिया गांधी के खिलाफ वो चुनाव लड़े थे, उसके बाद उनको पार्टी में उपाध्यक्ष बनाया था उन्होंने अपनी टीम में 98 में। इसके बाद राहुल गांधी बने। शायद अगर कोई बना है तो एक व्यक्ति और कोई बना हो सकता है, वो भी बहुत शुरुआती दौर में। कांग्रेस में उपाध्यक्ष बनाने की परंपरा नहीं है, जैसा कि बीजेपी में लगातार रहती है।
जी।
आप देखा होगा जब वसुंधरा राजे या कोई चुनाव हारता था तो सीधे, अभी भी वो नेशनल वाइस प्रेसिडेंट, वहाँ दूसरे तरीके की राजनीति चलती है, यहाँ कांग्रेस में दूसरे तरीके की।
लगातार जी, अभी भी वसुंधरा राजे उपाध्यक्ष।
अब इनके लिए वही है कि ये बने रहें। एक तो राज्यसभा भेज सकते हैं, जो आपने कहा, राज्यसभा भेजेंगे तो फिर तब भी इस्तेमाल करके वो दिल्ली में ही रहेंगे, फिर उनको दिल्ली की राजनीति करनी पड़ेगी।
जी।
उनको कई चुनाव लड़वाने का एक्सपीरियंस है। वो कोई ऐसा पार्टी भी पद क्रिएट करके कि चुनावी तालमेल के लिए राज्यों से, राज्यों की इकाई से बात करके आपको वहाँ किसको लगाना है, क्या लगाना है, बड़े काम रहते हैं, उसमें कर सकती है। तीसरा जो बड़ा है उपाध्यक्ष और ये सब के अलावा इनको इंडिया के गहलोत को सब मानते हैं। आपने देखा है प्रधानमंत्री मोदी किस तरीके से मानगढ़ में बोले थे, तब तो खैर चुनाव आ रहे थे उस समय sachin pilot, हाँ बोले बड़े सीनियर हैं हमारे,
जी सर। वो कई बार कई मंचों पे भी उन्होंने गहलोत की तारीफ करी है। जी।
तो उनको वो सम्मान मिलता रहा। तो इंडिया में, इंडिया गठबंधन में उनको संयोजक की भूमिका में पिछड़ा चेहरा है, कांग्रेस निन्यानवे जीती है और इनकी स्वीकार्यता है। ये लालू यादव को भी बात कर सकते हैं, ये ये ममता बनर्जी के साथ राजीव के मंत्रिमंडल में रहे, तो इनको वहाँ एक फ़ायदा मिल सकता है, तो वहाँ भी।
मैनेजमेंट माहिर, पॉलिटिक्स मैनेजमेंट। जी।
लेकिन पार्टी ने ये मन बना लिया है कि अब इनको दिल्ली लाइए बड़े फिर, लेकिन आपने जो चौथा सवाल खड़ा कर रखा है वही डिसाइड करेगा। और मेरा ओपनिंग कमेंट भी वही था कि ये सब गहलोत डिसाइड करेंगे।
जी। जी सर।
जिस व्यक्ति ने कांग्रेस का अध्यक्ष पद छोड़ के बोला मुझे मुख्यमंत्री रहना है, मैं यहीं ठीक हूं, अब क्योंकि वो जीती नहीं पार्टी, सत्तर ही सीट जीत पाई।
जी।
आज हम लोग इसीलिए बात कर रहे हैं, भाई नेता प्रतिपक्ष भी नहीं बने, वो कभी नहीं बने, वो खट से दिल्ली आ जाते थे।
जी।
टीकाराम जूली को अपने खास को बनवा दिया, रफीक खान को बना दिया। कांग्रेस पार्टी उनको समावेश कर रही कि देखिए आपके नेक्स्ट नाइन के लीडर्स को हम सम्मान दे रहे हैं, अब आप वहां आइए।
जी।
अब स्वास्थ्य ठीक होता है तो उसके बाद वो वहां भेजे जा सकते हैं।
जी।
इसीलिए और जो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद है, क्योंकि राहुल गांधी संभाल सकते हैं, उसके बाद राहुल गांधी अब
जी।
प्रेसिडेंट है नहीं, तो उससे बराबरी नहीं है, तो आपसे कहा जाएगा आप संभालिए, इस कार्यक्रम में काम कीजिए।
दो तीन उपाध्यक्ष बन सकते हैं जैसे अभी, और अभी शायद गठन खड़गे ने अपनी टीम का किया भी नहीं है, वो भी लगातार चल।
किया भी नहीं है, वो तो एक लंबी
जी।
चल रही है अलग ही।
हाँ, क्योंकि जब से कहा जा रहा था कि भाई वो अपनी टीम का गठन करेंगे, उसमें युवाओं को और उनको बराबर का मौका मिलेगा।
मुझे तो लग रहा है जब तक तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस आ जाएगा तब तक तो फिर से अब क्या एक्सटेंशन देंगे, क्योंकि खड़गे जी और इन लोगों की उम्र अब ये कहती है कि अब आप जनता से रिलेटेड वाली पॉलिटिक्स करने के लिए आप वो मेहनत नहीं कर सकते जो युवा, और फिर आप अब युवा पीढ़ी को कम मौका देंगे,
बिल्कुल सर। और खड़गे ने तो जब अध्यक्ष बने थे तभी उन्होंने कहा था कि 50 परसेंट मौका इस बार युवाओं को मिलेगा। खैर सर, अब वही बात जैसे आपने कहा कि भाई 2020 में सॉरी 2022 में वो नहीं बने, उन्होंने ठुकरा दिया। अब अगर इस बार तो क्योंकि वही वाली बात है कि 28 में तो अब इनके मुख्यमंत्री बनने के चांसेस कम ही हैं लगभग, तो अगर आप यहाँ फिर वो ठुकराते हैं, ठुकराने के चांसेस क्या आप देखते हैं कि भाई
बहुत डिम है। अब तो पार्टी पूछेगी, आप ये भी समझिए पार्टी पे जो बड़े स्तर पे अभी वो आप लिख लीजिए कि गिफ्ट है, वो पूछेगी अगर आना है तो आइए, नहीं तो बहुत जनार्दन द्विवेदी जैसे कई बड़े बड़े नेता आज साइडलाइन है, नहीं है, आप रहिए, आप लिस्ट है ना।
या पूछेगी या फिर या जी या फिर गुड बाय। नहीं, इसीलिए सर मैंने ए, एक लाइन और कि क्या गुड बाय तो नहीं, क्योंकि देखिए मुझे वो लोकसभा चुनाव से पहले वाली वो तस्वीर मध्य प्रदेश की हमेशा जहन में घूमती है कि किस तरीके से कम नकुलनाथ ये हुआ कि बीजेपी जाएंगे जाएंगे जाएंगे, कमलनाथ जाएंगे, उसके बाद पता लगा कि इधर इधर से कोई इधर से कोई जवाब ही नहीं आया, जाना है जाओ
हाँ, उसने कैरियर ही खत्म कर दिया, इससे कैरियर ही खत्म, इसी चक्कर में कैरियर खत्म हो गया कमलनाथ का। इतना शानदार कैरियर आज कांग्रेस में पूछ नहीं रहा है कोई।
जी। वही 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 चीज़ है कि भाई देखिए दो बार आपके बेटे दोनों बार चुनाव हार गए, आपका अब कोई वो बचा नहीं है। अगर आपको एक बड़ा पद मिल रहा है तो आप
अच्छा आप देखिए नकुलनाथ तक तो ठीक था, अब वैभव गहलोत को कौन वहां ले लेगा?
<laughs> इसीलिए सर कि भाई यहाँ पे चलिए, यहाँ पर बेटा नहीं तो यहाँ पे पिता की डिमांड है, क्योंकि देखिए इस मामले में तो अशोक गहलोत की तारीफ करनी होगी कि कहीं पे भी राज्यसभा के चुनाव हो जहाँ पे मामला गड़बड़ लगता है, चाहे वो गुजरात रहा हो, चाहे वो मध्य प्रदेश रहा हो, चाहे कर्नाटक रहा हो, मैनेजमेंट के मामले में
वो देखिए मैनेजमेंट इसलिए होता है, अगर आप ही किसी संस्थान में 20-45 साल से काम कर रहे हैं तो आपने सब आते जाते देख लिए, कौन पद पे बड़ा बन गया।
जी
और अच्छा आप किसी छोटे पद पे नहीं रहे, आप खुद ही थे, तो आप लोगों को जानते हैं कश्मीर से कन्याकुमारी तक और गुवाहाटी से Rajasthan तक, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण तक।
जी,
अशोक गहलोत को बताने की जरूरत नहीं है कि कौन आया है और किसको कितनी वेटेज देनी है, वो उनकी चार्जशीट जानते हैं। अशोक गहलोत जैसे अगर मैं कहूं पार्टी में, तो अब हरीश रावत हैं उस रैंक पे।
जी,
ये लोग मतलब सेवा दल, एनएसयूआई सब में रहे हैं, और जब कांग्रेस अपने चरम पे हुआ करती थी ये उस समय, तो ये लोग संगठन में लोगों को जानते हैं कि कब किसकी सिफारिश की चिट्ठी लेके एक प्रदेश के अध्यक्ष बनने के लिए आप टहला करते थे कि लिख दीजिए, आज वो नेता बन के कहीं मंत्री बनने की लिस्ट में है, कहीं मुख्यमंत्री है, इसलिए मैंने जा रखा। अच्छा नए आदमी भेज दीजिए। केसी वेणुगोपाल संगठन के महामंत्री क्यों हैं, महासचिव क्यों हैं? क्योंकि जानते हैं, लोगों के साथ काम किया है, राहुल गांधी के साथ अब ashok gehlot मिलने आए और किसी नए को बना दीजिए, वो तो जान ही नहीं रहा है ashok gehlot कौन है, इनको कितना वेटेज देना है। ये सारी चीजें कोई परिपक्व या अनुभवी नेता करता है। इंदिरा जी के समय भी देख रहे होंगे, यंग थे कि कौन आता था कौन नहीं आता था। फिर राजीव जी के साथ देखा, सोनिया गांधी के साथ काम किया है, राहुल गांधी के साथ कर लिया, पीढ़ी दर पीढ़ी काम
जी सर। तीन पीढ़ी, इंदिरा गांधी के, इंदिरा गांधी मतलब गांधी परिवार की तीन पीढ़ियों के साथ काम करने वाले।
काम करने का। प्रणब दा चले गए, खैर वो तो राष्ट्रपति बनने, फिर उसके बाद चले गए।
जी। अहमद पटेल भी काफ़ी अच्छी है।
अहमद पटेल, अहमद पटेल से कितनी अच्छी दोस्ती थी, इसीलिए खट से इधर जा, इधर रिजल्ट आया हारे, उधर तुरंत ही एलिवेशन।
जी जी
sachin pilot का गुस्सा गलत नहीं है।
जी। तो आप सर अगर जैसे गिफ्ट या गुड बाय जो भी होगा, इसमें पायलट के लिए आप क्या देखते हैं Rajasthan में?
फिर आप
क्योंकि अभी वो केंद्र में, अभी वो तो केंद्र की कांग्रेस में है ना।
नहीं नहीं महासचिव हैं भाई वो। आप पार्ट कांग्रेस में महासचिव बहुत बड़ा पद है, वो अपने आप में है कि आप कोर टीम में हैं, आप सीडब्ल्यूसी में हैं, आप हर चीज में जाएंगे ना, आप महासचिव हैं तो इसको आपको रोज ही मिलना है।
जी
और आप बना दिए गए अल्पसंख्यक मोर्चा और पता नहीं के बुद्धिस्ट विभाग के, तब फिर थोड़ी ना अध्यक्ष बन के उसका कहेंगे ठीक है जब मीटिंग होगी वो तब हम करेंगे। बौद्धिक वाला नहीं है, आपको काम करना है। छत्तीसगढ़ जैसा जहां आप वन ऑन वन बीजेपी से लड़ते हैं वो प्रदेश है। ये नहीं है कि उत्तर प्रदेश बना दिया कि जहां मरा हुआ पड़े हैं, बताओ दो जीते हैं कि सात जीते हैं कि कैसे।
जी।
वो आज नहीं तो कल वहां सरकार लाने में कामयाब होंगे।
चलिए ठीक है, अब देखते हैं ashok gehlot को जो गिफ्ट कांग्रेस आला कमान से एक बार फिर मिलने।
एक बात मैं पूरी कर देता हूं बीच में, क्योंकि अम्बेश लगातार पूछता है।
जी सर।
हाँ, ये फील्ड तैयार की जा रही है, ये क्लियर, ये क्लियरेंस है sachin pilot के लिए।
जी। तो अब ashok gehlot को एक बार फिर देखिए केंद्र के आला कमान से उनको गिफ्ट मिलने वाला है, अब वो गिफ्ट लेंगे या फिर अच्छा चलिए, तो देखिए अब केंद्रीय आला कमान से उनको गिफ्ट मिलने वाला है, वो गिफ्ट स्वीकारते हैं या फिर 2022 की तरह कोई नई सियासत देखने को मिलती है, ये जानने के लिए tv9 Rajasthan को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी Rajasthan की राजनीतिक गलियारों में क्या कुछ घटनाक्रम घटित हो रहा है, एक स्टोरी आप जरूर जाके देखिए आज की इनसाइड स्टोरी में कि वसुंधरा राजे के इनसाइड की खबर क्या हो रही है, जो विधानसभा में उनके समर्थित विधायक हैं या जो उनके गुट के विधायक हैं वो किस तरीके से अपनी ही सरकार को भेज रहे हैं, वो वो भी आपके लिए बहुत देखना जरूरी है, तो इनसाइड में जाकर देख सकते हैं। बाकी खबरों के लिए भी tv9 Rajasthan को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करिए। देखते रहिए tv9 Rajasthan. बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।